तो गाइस आज मैं आपके साथ एक जापानीज़ BL series explain करूंगी। तो इसमें हमारे फर्स्ट मेन रोल का नाम है अतोई और सेकंड मेन रोल का नाम है निशी। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं अतोई रो रहा होता है और कह रहा होता है, जब हम दोनों साथ में थे ना तो मुझे किसी बात का डर नहीं था। और ये इस तरीके से रो क्यों रहा है ये जानने के लिए ना हमें फ्लैशबैक में जाना पड़ेगा। अतोई की ना एक आदत थी, वो जब भी रोड पर चलता था ना तो सिर्फ वाइट लाइंस के ऊपर चलता था और अपनी इमेजिनेशन की दुनिया में वो ऐसे सोचता था कि अगर वो इस वाइट लाइन के नीचे चलेगा तो वो मर जाएगा। और यही चीज़ हमारा निशी भी सोचता था। एक दिन स्कूल से घर जाते जाते ये दोनों पहली बार एक दूसरे से टकरा जाते हैं। दोनों ही वाइट लाइन से नहीं उतरना चाहते थे। अतोई को पता नहीं था कि निशी भी इमेजिनेशन में है, तो वो उसे धक्का दे देता है ताकि वो वाइट लाइन से साइड हट जाए और अतोई वाइट लाइन के ऊपर से अपने घर जा सके। निशी उसके ऊपर चिल्लाने लगता है और कहता है, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता ये कितना ज़्यादा ख़तरनाक था, मैं मर जाता, शार्क मुझे खा लेती। अतोई कहता है, ओ, और मेरे लिए भी ये ख़तरनाक है क्योंकि यहाँ पर बर्फ़ की नुकीली तलवारें हैं और अगर मैं नीचे उतरा तो मैं मर जाऊँगा। दोनों एक दूसरे की कंडीशन को समझ जाते हैं। फिर अतोई निशी से कहता है, मेरे पास एक आइडिया है। और कुछ इस तरीके से वो दोनों बिना वाइट लाइन से उतरे अपने अपने रास्ते हो जाते हैं। निशी को ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और वो अतोई से कहता है, ये सच में बहुत ज़्यादा अमेजिंग था। अतोई कहता है, अब तुम ज़िंदा रहोगे। और दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। अतोई अपने घर जाता है जहाँ पर उसकी मॉम उसे समझा रही होती हैं कि उसे ना अपनी बहन जैसा नहीं बनना। उसकी बहन टोक्यो चली गई स्टडी करने के लिए और उसके बाद उसने कॉल भी नहीं किया। अतोई कहता है, वो बिज़ी होगी ना। अतोई की मॉम कहती हैं, पर तुम तो लोकल यूनिवर्सिटी से ही स्टडी करोगे ना। अतोई कहता है, हाँ आप चिंता मत करिए, मैं लोकल यूनिवर्सिटी से ही स्टडी करूँगा। अगले दिन फिर से निशी और अतोई एक दूसरे से मिलते हैं। निशी स्माइल करते हुए भागते हुए उसके पास आ रहा होता है, अतोई भी स्माइल कर रहा होता है। दोनों काफ़ी देर तक एक दूसरे से बातें करते हैं और फिर इसी तरीके से अपने अपने घर चले जाते हैं। अतोई ना हमेशा ही सीरियस रहता है, लेकिन आज उसके फेस पर स्माइल थी और वो बहुत ही अच्छे मूड में लग रहा था। उसकी मॉम कहती है, क्या बात है, आज तुम्हारा मूड अच्छा लग रहा है।
अतोई के फ्रेंड्स स्कूल में कपल्स को देखकर कहने लगते हैं, हमें भी गर्लफ्रेंड चाहिए। और फिर अतोई से पूछते हैं, क्या तुम्हारा किसी के ऊपर क्रश है? क्रश सुनते ही ना अतोई को निशी का फेस याद आने लगता है, पर वो अपने फ्रेंड से कुछ नहीं कहता और कहता है नहीं मेरा कोई क्रश नहीं है। और फिर अपने घर जाने लगता है। वो निशी का इंतज़ार कर रहा होता है लाइन के ऊपर। निशी भी आ जाता है। दोनों बातें करने लगते हैं और अपनी अपनी इमेजिनेशन बताने लगते हैं कि आज रोड पर क्या है। जैसे निशी की इमेजिनेशन में बहुत सारी बिल्लियाँ होती हैं और अतोई की मैग्मा। फिर निशी कहता है लाओ मुझे अपना हाथ दो, और फिर इस तरीके से वो अपने अपने रास्ते आ जाते हैं। लेकिन आज ना अतोई को कुछ अजीब फील हो रहा होता है। अगले दिन स्कूल में अतोई सोच रहा होता है मुझे हुआ क्या है, मैं उस लड़के के बारे में ही क्यों सोचता रहता हूँ, मुझे वो क्यूट क्यों लगने लगा है। फिर वो अपने घर के रास्ते से जाने वाला होता है, लेकिन रास्ते में उसे शिराशी मिल जाती है। ये लड़की ना बहुत ही ज़्यादा मेन है इस सीरीज़ में, और वो अतोई से कहती है मुझे तुमसे बात करनी है। अतोई कहता है लेकिन मुझे नहीं करनी, मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम है, बाद में मिलते हैं। और वो वहाँ से चला जाता है। वो ऐसा इसीलिए करता है ताकि निशी से वो टाइम पर मिल सके। दोनों काफ़ी सारी बातें करते हैं जहाँ पर निशी बोल रहा होता है और अतोई बड़े प्यार से बस उसे ही देखे जा रहा होता है। फिर एक दूसरे का हाथ पकड़ के दोनों कुछ इस तरीके से अपने अपने रास्ते आ जाते हैं। निशी उसे बाय कह के वहाँ से जाने लगता है, लेकिन अतोई उसे पकड़ कर उसे किस कर लेता है। और फिर जब उसे एहसास होता है कि उसने क्या किया है, वो वहाँ से भाग जाता है बिना वाइट लाइन की परवाह किए। अगले दिन अतोई जब अपनी बेंच पर बैठता है ना, तो उसे एक लेटर मिलता है जो कि शिराशी ने भेजा था कि मैं तुमसे कुछ बात करना चाहती हूँ। अतोई शिराशी से बात करने के लिए जाता है। शिराशी उसे कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, क्या तुम मुझे डेट करोगे? और इन दोनों की बातें ना यहाँ पर अतोई के फ्रेंड्स भी सुन रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि यूनिवर्सिटी की सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल लड़की अतोई को लाइक करती है। लेकिन अतोई कह देता है कि मुझे माफ़ करना, मैं तुमसे प्यार नहीं करता। अतोई आज दूसरे रास्ते से घर जाने लगता है क्योंकि कल उसने जब निशी को किस किया ना, उसके बाद से उसके अंदर हिम्मत नहीं हो रही निशी का सामना करने की।
दूसरी ओर निशी अतोई का इंतज़ार कर रहा होता है, लेकिन जब वो इतनी देर तक नहीं आता तो वो दूसरे रास्ते से जाता है और अतोई को देखकर कहता है कि अगर तुम इस रास्ते से आओगे तो हम कभी भी मिल नहीं पाएंगे। अतोई कहता है पर मेरे अंदर हिम्मत नहीं हो रही थी आने की। निशी कहता है पर उस दिन तो तुम बिना लाइन की परवाह किए ऐसे ही भागे जा रहे थे, तुम्हें ऐसे नहीं जाना चाहिए था, ये कितना ज़्यादा खतरनाक हो सकता था ना। अतोई हैरान हो जाता है क्योंकि उसे ये तो पता था कि निशी उससे गुस्सा होगा, लेकिन ये नहीं पता था कि इस बात से गुस्सा होगा कि वो लाइन की बिना परवाह किए भागा था। अतोई कहता है तुम समझ नहीं रहे हो, मैं तुम्हें सिर्फ फ्रेंड के नज़रिए से नहीं देखता, और अगर हम साथ में रहे तो फिर से कहीं मैं तुम्हारे साथ ऐसा कुछ ना कर दूं। निशी चिल्लाकर कहता है ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस मुझे ये बताओ कि तुम मुझसे मिलना चाहते हो या फिर नहीं, क्योंकि मैं तो रोज़ तुमसे मिलना चाहता हूँ, तुम्हारे बारे में क्या? अतोई कहता है हाँ मैं भी रोज़ तुमसे मिलना चाहता हूँ। फिर अतोई कहता है लेकिन अगर पॉसिबल है तो मैं तुम्हारे साथ में चलना चाहता हूँ। फिर वो दोनों लाइन के ऊपर नहीं रोड के ऊपर एक दूसरे का हाथ पकड़ के चलते हैं और अपनी इमेजिनेशन में इमेजिन करते हैं कि वो एक डेजर्ट के ऊपर चल रही हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं वाइट लाइन के ऊपर ना निशी खड़ा होता है। निशी कहता है जो मुझसे प्यार करता है ना वो इस लाइन के थ्रू मुझ तक पहुंच जाएगा। भागते भागते अतोई आ जाते हैं और कहता है मुझे माफ़ करना, मैंने इतना इंतज़ार करवाया। यहीं पे एपिसोड एंड हो जाता है। I hope आपको ये एपिसोड अच्छा लगा हो। मुझे बताना कि इस सीरीज़ को मुझे कंटिन्यू करना चाहिए या फिर नहीं।